इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा पसू परिचर बरती परिक्षा 2024 जैसा कि आपको मालूम है सितंबर 2024 में आपके परिक्षा का आयोजिन किया जाएगा इस परिक्षा में पार्ट B जो कि आपके 45 क्यूशन पूछे जाएंगे पार्ट B से पसू पालन से समंदित इसलिए आपकी सपोर्ट की चरूरत है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल चरूर सब्सक्राइब करें आज क्लास 4 की चर्चा कर रहा हूँ और अगर अभी तक आपने पहली दूसरी तीसरी क्लास नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रप्शन में आप जाके देख सकते हो जहां आपको टॉपिक वाइज वीडियो देखने को मुलेगा जैसे कि पहली क्लास में मैंने आपको भैंस से समंदित MCQ कुशन करवाई थे दूसरी क्लास में आपको मैंने भैंस की नसलों से समंदित MCQ कुशन कराए अब तीसरी क्लास में आपको मै गाये से समंधित M.C.Q कुशन कराएं। और अब चौथी क्लास में मैं आपको कराऊंगा गाये की नसलों से समंधित M.C.Q कुशन उसके बाद मैं आपके लिए बक्री, भेड, मूट, मुर्गी पालन, इनके नसले और इनसे समझेद मैं पुना MCQ कीशनल लाँगा उसके बाद उनके दंतशुतर, उनके ओश दिया, उनसे ओने वाले रोग, उनका रोग कार्दि निवारन, इसी तरह टोपिक वाइज वीडियो देखने को मिलेंगे इस सेरीज में आपको वीडियो पसंद आये, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यह सेरीज आपको इस यूट्यूब चैनल पर डेली यूनिव मैं पौने पांच बज़े देखने को मिलेगी और इसकी पीडियो आपको 1K वीडियो क्रॉस होने के बाद, आटोमेटिक हमारे टेलिग्राम ग्रूप पे देखने को मिलेंगी, जिसका लिंक नीचर डिस्क्रप्शन में दिया हुआ तो अब बात करूँगा, आज मैं गाएं की नसलों से समदित 50 प्लस महतपोन MCQ क्यूशन यानि की वस्तुनिष्ट परकार के क्यूशन होंगे अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर भी तक आपने हमरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें एक होती सवदेशी और एक होती विदेशी तो विदेशी नसलों के लिए मैं अलग से एक टॉपिक लओंगा जिसमें सभी पुशू के एक साथ लेके आऊँगा कि पुशू की विदेशी नसलों से समदित MCQ क्यूशन इसलिए इस रीज में अभी तक मैंने जो तीन क्लास कराई है उसमें मैंने आपको विदेशी नसलों से एक भी कुशन ने करवाई ये लाश्ट मैं आपके सभी पुशू का एक साथ एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा तो इसका आपका राइट एंसर हो जाएगा सवदेशी गाएं की नसलों में सबसे ज़्यादा दू देने वाली जो नसल है वो आपके हैं साही वाल नसल C आपका correct एंसर हो जाएगा Next question Next question है आपके सामने स्क्रीन पर कोन से नसल की गाएं अर्द चंदराकार शिंगों के लिए जानी जाती हैं आपके पास option है थार पारकर, गिर, शाहीवाल, हर्यानवी तो आपका right answer हो जाएगा गिर नसल की जो गाएं होती है उसके स्थिंग होते हैं वो अर्द चंदराकार होते हैं तो B आपका correct answer हो जाएगा अर्द चंदराकार शिंगों के लिए गाएं की गिर नसल है वो जानी जाती है Next question निमलकित मैं से गाएं की द्वी प्रियोजनिय नसल कौन सी है अब द्वी प्रियोजनिय नसल क्या होती है गाएं की तीन टाइप की नसल होती है एक होती है आपके दुग नसल क्या होती है दुग्द नसल एक होती है आपके भारवाई नसल कौन सी होती है भारवाई नसल और तीसरी आपकी जो होती है वो होती है दुवी परियोजनिय नसल या पिर इसे दुवी परियोजनित नसल भी कह सकते हैं तो ये तीन टाइप की नसल होती है अब कौन सी नसल किसमें क्या होता है फरक ही दिखा देता हूँ जो दुग नसले होती है तो दुग नसलों वाली गाएं सिरफ और सिरफ दूद देती है और जो आपके भारवाई नसले होती है ये दूद नहीं देती है इनका परियोग किया जाता है जुताई और बोज़ाड होने के उदेशी के लिए और जो द्वी परियोजित होती है नसल वाली गाएं ये दूद भी देती है और जुताई और बोज़ड होने के भी काम आती है तो ये फरक है इन तीनों नस्टों में तो क्यूशन में पूछा गया, निमलिकित में से गाएं की द्वी प्रियोजनी नसल कौन सी है, आपके पास उप्सन है हरियानवी, यह हरियानवी होगा, यह आप कट करके हरियानवी लिखो, हरियानवी नसल है, गाएं की कौन सी नसल है, हरियानवी, थार पारकर, मेवाती, उ तो इन मैसे गाएं की जो द्वी प्रियोजिनिय नसल यानि की जो दूद भी देती है और जुताई और बोर्ड होने के भी काम आती है तो ये तीन ही हैं, करेक्ट एंसर आपका D हो जाएगा, हरियानवी, थार पारकर और मेवाती, नेक्स्ट कुशन, भारतिय गाएं में सबसे प्राची नसल वाली गाएं कोन सी हैं, आपके पास decision है मेवाती, अमरत महत, साहीवाल, रैड शिंदी, तो सबसे प्राची नसल की बात करें, तो सबसे प्राची नसल वाली गाएं हैं आपकी रैड शिंदी नसल की गाएं, D आपका correct answer हो जाएगा, comment box में हमें जरूर बताना आपको क्लास कैसी लगी है डेली आज चौती क्लास है पहली दूसरी तीसरी कैसी लगी है और चौती भी कैसी लगी है और डेली ये इसी यूटुब चैनल पर पॉने पाँच बजी क्लास देखने को मिलेगी इसले चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ओन कर पुसकर मिले में कौन से नसल की गाएं की खरीद फरोक्त ज़्यादा होती है मेवाती, गेर, शाहिवाल, हर्यानवी तो इसमें आपका राइट एंसर हो जाएगा पुसकर मिला जब लगता है तो वहाँ गेर नसल की जो गाएं होती है उनकी ज़्यादा खरीदारी होती है भी आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा next question किस देश में साहिवाल नसल को आसा की नसल भी का जाता है अमेरिका, भारत, ब्राजिल, रूस तो आसा की नसल कौन सी गाएं की नसल को कहते है एक question ये बन जाए तो आप लोगों के साहिवाल नसल को आसा की नसल कहते है लेकिन ये किस देश में कहते है तो आपका राइट एंसर हो जाएगा ब्राजिल देश में का जाता है सी आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा next question भारतिय नसलों में से कोन सी नसल की गाएं का दूद सरवार्दिक मीठा होता है आपके पास option ए अमरत महद, गिर, साहिवाल, हर्यानवी तो कोन सी नसल का गाएं का दूद है वो सरवार्दिक मीठा होता आपका राइट एंसर हो जाएगा साहिवाल कौन सा राइट एंसर हो जाएगा साहिवाल C आपका correct answer हो जाएगा इसकी पीडियोप आपको आमरे टेलिग्राम ग्रूप पे देखने को मिलेगी लेकिन 1 के विउ क्रोस होने के बाद राजिस्थान की काम धेनू कोन से नसल की गाएं को का जाता है मेवाती, राठी, सायवाल, हर्यानवी तो राजिस्थान की काम धेनू का जाता है कोन से नसल की गाएं राठी नसल की गाएं correct answer आपका हो जाएगा B राठी नसल की गाएं को काम धेनू राजिस्थान की का जाता है next question राजिस्थान की सबसे भारी नसल वाली गाएं कौन सी है option के according आपको बताना है इनमेस सबसे भारी नसल वाली गाएं कौन सी है भारत के सबसे भारी वाली नसल कौन सी है उसका right answer आपको नीचे comment box बताना है आगे फिर भी question आ जाएगा यहां पूछा राजिस्थान के सबसे भारी नसल वाली गाये मेवाती, नागोरी, मालवी, हर्याणवी तो राजिस्थान के सबसे भारी नसल वाली जो गाये हैं वो आपके है नागोरी कौन सी नसल की गाये? नागोरी नसल की गाये B आपका correct answer हो जाएगा Next question थार पारकल नसल राजिस्थान के किन जिलों में सरवार्दिक पाई जाती है? तो यह आपके राजिस्थान के पच्छी मी छितर में जो जिले होते हैं, वहाँ पर सरवार्दिक पाई जाती हैं अब आपको पास option है बाड मेर, जोदपूर, जैसल मेर, उप्योक्षबी तो थार पारकल नसल आपके इन तीनों जिलों में पाई जाती हैं, इसलिए D आपका correct answer हो जाएगा Next question लोग मान्यताओं के अनुशार, भगवान स्री किशन के पास कौन से नसल की गाये थी? correct answer हो जाएगा Next question मेवाती नसल की गाये राजिस्थान के किन जिलों में सरवार्दिक पाई जाती हैं? बाड मेर, भरतपूर, अलवर, B और C तो मेवाती नसल की गाये हैं या आपके भरतपूर और अलवर जिलों में पाई जाती हैं Next question गाये की कौन सी नसल को गुजरात की सान के नाम से भी जाना जाता हैं? आपके पास उप्सन है मेवाती, गिर, साहीवाल, हर्यानवी गर से गुजरात, गर से गिर याद रख सकते हो तो गिर नसल की गाये को गुजरात की सान के नाम से भी जाना जाता हैं बी आपका correct answer हो जाएगा. Next question. भारत की सबसे भारी नसल वाली गाएं कोन सी है? Red Shindy, Gir, Cancrage, Haryanwi. तो भारत की जो अभी मैंने question पूचा था दो मिट पहले, कि भारत की सबसे भारी नसल वाली गाएं कोन सी है? आपका right answer हो जाएगा. भारत की सबसे भारी नसल वाली गाएं हैं काकरेज. C आपका right answer हो जाएगा. अगर अभी तक आपने हमरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो चनल चरूर सब्सक्राइब करें, notification on कीजिए, क्योंकि डेली आपको ये class पौने 5 बज़े, इसी तरह topic wise वीडियो देखने के मुलेंगे, MCQK और notification भी on कर दीजिए. स्वाई चाल के लिए गाएं की परशिद नसल कोन सी है? मेवाती, रैड संदी, साहिवाल, काकरेज. तो स्वाई चाल के लिए गाएं की कोन सी नसल परशिद है? right answer हो जाएगा. गाएं की देशी नसल जिसमें सरवार्दिक वसा होता है? साहिवाल, रैड संदी, शाहिवाल आपके पाद दो अपसन अगे, गिर. तो सरवार्दिक वसा है, वो आपके रैड संदी नसल में होता है? बी आपका कराक्ट एंसल हो जाएगा. next question. साहिवाल नसल की गाएं का मूल स्तान है? ब्राजिल, भारत, पाकिस्तान, अमेरिका. तो साहिवाल नसल की जो गाएं है, इसका मूल स्तान आपके पाकिस्तान के मौंट गॉम्री जिला है. तो करेक्ट एंसल आपका हो जाएगा. C. मूल स्तान पुछा गया. next question. कौन से नसल की गाएं गठीले सिंगों के लिए जानी जाती है? मेवाती, गेर, साहिवाल, हर्यानवी. तो गठीले सिंग कौन सी नसल की गाएं के होते हैं, तो राइट एंसर हो जाएगा. सायवाल नसल की जो गाएं होती है उसके सिंग गठीले होते हैं करेक्ट एंसर आपका हो जाएगा C Next question केले की पति नूमा लटकते हुए गुमावदार कान कौन से नसल की गाएं के हैं गिर, अमरतमहल, सायवाल, मेवाती तो केले की पति नूमा लटकते हुए गुमावदार कान है या आपके गिर नसल के कान है ये आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा Next question भारतिय गायों में भारवाई नसलों में सर्वस्रेश नसल कोन सी है? मैंने तीन कैटेगरी बताई गायों की नसलों में एक भारवाई बताई थी, एक दुख दुन नसल बताई थी और एक दुरी प्यरियोजुनित नसल बताई थी अब पूछा है कि भारवाई नसलों में सर्वस्रेश नसल वाली कोन सी है? मेवाती, अमरत महल, शाहिवाल, हर्यानवी तो भारवाई नसल यह नहीं, वे नसले जो सिर्फ भारड होने के काम आती है, दू देने के काम नहीं आती है तो इसमें आपका right answer हो जाएगा, अमरत महल B आपका correct answer हो जाएगा, भारवाई नसलों में सरोसरेश नसल है, अमरत महल Next question तो मालवी नसल की गाएं आपके इन तीनों जिलों में पाई जाती है, डी आपका correct answer हो जाएगा Next question राठी नसल की गाएं कौन से नसलों के संकरण से बनी हैं? आपके पास उप्सन है मेवाती मालवी, गिर थार पारकर, साईवाल थार पारकर, रेड सिंदी, हर्याण वी मालवी तो राठी नसल की गाएं ये तीन नसलों के संकरण से बनी हैं साईवाल, थार पारकर और रेड सिंदी के संकरण से राठी नसल की गाएं बनी हैं? C आपका correct answer हो जाएगा Next question लोला, मुलतानी, तेली, लंबी बर उपनाम कोन से नसल की गाएं के हैं? मेवाती, मालवी, शाहिवाल, हर्याणवी तो लोला, मुलतानी, तेली, लंबी बर ये उपनाम आपके साहिवाल नशल की गाएं के हैं C आपका correct answer हो जाएगा next question कोन से नसल की गाएं के दूद में सरवार्दिक lactose पाया जाता है मेवाती, गेर, हर्यानवी, साहिवाल तो सरवार्दिक lactose है वो आपके साहिवाल नसल की जो गाएं है उसमें पाया जाता है D आपका correct answer हो जाएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चनल जरूर सब्सक्राइब करें, डेली आपको इसी तरह टॉपिक वाइज वीडियो देखने को मिलेंगे, पसु परिचर परिक्षा के लिए पार्ट बी जो की आपके 45 क्यूशन पूछे जाएंगे, वो 45 क्य यह मैंने आपकी सिरीज जरूर की है, नेक्ष्ट क्यूशन है, साचोरी बन्यार उपनाम कोन से नसल की गाएं के हैं, काकरेज, गिर, साहीवाल, हर्याणवी, तो साचोरी और बन्यार उपनाम हैं, यह आपके काकरे नसल की जो गाएं होती हैं, उसका उपनाम हैं, यह आपक का correct answer हो जाएगा Next question गिर नसल की गाएं राजिस्थान के किन जिलों में पाई जाती हैं? फीलवाडा, अजमेर, बाडमेर, A और B दोनों तो गिर नसल के जो गाएं होती है वो राजिस्तान के भीलवाडा और अजमेर A और B दोनों राइट एंसर डी हो जाएगा इन दोनों जिलों में पाई जाती है Next question ब्राजिल में कौन से नसल के गाएं को भाह मान कहते हैं अमरतमेल, गिर, मेवाती, हर्यानवी तो नाम उपनाम है भाह मान ये ब्राजिल में कहा जाता है गिर नसल को जो भारत में गिर नसल होती है उसे ब्राजिल में कहा जाता है भाह मान क्या कहा जाता है भाह मान तो राइट एंसर आपका हो जाएगा B Next question Next question है तो सरवार्दिक रोग परतिरोदक नसल वाली गाएं वो आपके थार पारकर है D आपका correct answer हो जाएगा भारतिय द्वी प्रियोजनी नसलों में स्रेश नसल कौन सी है अभी मैंने कौन सा पूचा के भारवाई नसलों में स्रेश नसल कौन सी है तो आपने बताया था अमरत महल वाली नसल और अब पूच रहा हूँ द्वी प्रियोजनी यानि कि जो दूद भी देती है और भार भी ढोती है तो उस नसल में स्रेश नसल कौन सी है आपके पास option है मेवाति, गिर, साहिवाद, हर्याणवी तो द्वी प्रियोजनी यानि नसलों में देखा जाए तो स्रेश नसल है हर्याणवी डी आपका correct answer हो जाएगा next question कौन से नसल की गाए अधिकांस लक्षनों में गिर जैसी दिखती है मेवाति, देवनी, शाहिवाद, हर्याणवी तो देवनी नसल की जो गाए है वो अधिकांस लक्षनों में आपके गिर नसल की जो गाए है उसके जैसी ही दिखती है भी आपका correct answer हो जाएगा next question है श्टार्ट करने से पहला अगर अगर अभी तक आपने हमरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें notification भी on कर दीजिए next question है राठी गाए का परजनन के अंदर का अंस देते है जाईपूर, भरतपूर, बाढ़मेर, हनुमानगड़ तो राठी गाए का परजनन के अंदर आपके काँ पर इस्तित है राइट एंसर हो जाएगा हनुमानगड़ में दी आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा एक बार comment box में सबी हमें बता दीजिए कि आपको ये class कैसी लग रही है उस हिसाब से हम daily आपको ये class available करवा सके थार पारकर गाए का परजनन के अंदर का इस्तित है हनुमानगड फरतपूर पाली जोधपूर तो थार पारकर गाए का परजनन के अंदर हनुमानगड में इस्तित है ये आपका correct एंसर हो जाएगा Next question कौन से नसल की गाएं का रंग बिल्कुल सफेद होता है गिर, अंगोल, कांकरेज, राठी तो अंगोल नसल की जो गाएं होती है उसका रंग बिल्कुल सफेद होता है भी आपका correct answer हो जाएगा Next question कोन से नसल की गाएं खेतों में हल जोतने हैं तो शरवालिक उप्युक मानी जाती है मेवाती, कांकरेज, अमरतमहल, इनमें से कोई नение तो खेतों में हल जोतने के लिए सरवालिक उप्युक माने जाने वाली गाएं की नसल है अमरतमहल See आपका correct answer हो जाएगा एक तरह का उसी तरह का कुछन है जो कि आप से पूचा जाए कि भारवाई नसलों में सबसे स्रेष्ट कौन सी है नमिलकित मैंसे गाएं की दुवी परियोजनी नसल नहीं है नागोरी, थारपारकर, मेवाती, हर्याणवी नमिलकित मैंसे कौन सी नसल है जो दुवी परियोजनी नसल नहीं है दुवी परियोजनी यानि जो दूद भी देती हो और भार भी डोती हो तो नागोरी है ये आपके दुवी परियोजनी नसल नहीं है ये आपका राइट एंसर हो जाएगा नागोरी आपके भारवाई नसल है, कौन से टाइप की नसल है? भारवाई नसल यानि भारड होने के काम आती है Next question मालवी गाएं का मूल इस्तान कोन सा है? पंजाब, हर्याना, मद्यपरदेश, राजिस्तान नागोरी गाएं का मूल इस्तान कोन सा है? उतरपरदेश, हर्याना, मद्यपरदेश, राजिस्तान तो नागोरी गाएं हैं उसका मूल इस्तान, राजिस्तान का नागोर जिला है, तो करेक्ट एंसर हो जाएगा डी, राजिस्तान Next question वीडियो अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो जरूर लाइक करें और चैनल जरूर सब्सक्राइब करें अमरत महल गाएं का मूल इस्तान कोन सा है? उतरपरदेश, हर्याना, करनाटक, राजिस्तान तो अमरत महल गाएं हैं इसका जो मूल इस्तान है वो आपके हैं करनाटक C आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा मूल इस्तान बोलिए या उत्पति इस्तान बोलिए एक ही बात है Next question है अंगोल गाएं का मूल इस्तान कोन सा है? पंझाब, आंदरपरदेश, मद्रपरदेश, राजिस्तान तो अंगोल गाएं है उसका आपका जो मूल इस्तान है वो है आपके आंदरपरदेश B आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा Next question देवनी गाएं का मूल इस्तान कोण सा है? पन्जाब, हैदराबाद, मधिपरदेश, राजिस्थान तो देवनी गाएं हैं उसका मूल इस्तान है, हैदराबाद है, भी आपका करक्ट एंसर हो जाएगा कांकरेज गाएं का मूल स्थान कोन सा है? करनाटक, हर्याना, गुजरात, राजिस्थान तो कांकरेज गाएं का जो मूल स्थान है वो है आपका गुजरात C आपका correct answer हो जाएगा कांकरेज भारत की सबसे स्रिष्ट भारी नसल है थार पार कर गाएं का मूल स्थान कोन सा है? पाकिस्थान, उतरपरदेश, मदेपरदेश, राजिस्थान तो थार पार कर गाएं उसका मूल स्थान है आपके पाकिस्थान यह आपका correct answer हो जाएगा सरवार्दी गर्मी शहन करने वाली गाएं की कौन सी नशल है गिर, मालवी, कांकरेज, राठी तो सरवार्दी गर्मी शहन करने वाली गाएं की नसल है राठी नसल डी आपका correct answer हो जाएगा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चनल जरूर सब्सक्राइब करें इसकी वीडियो पापको हमारे टेलिग्राम ग्रूप पर वन के व्यूप रॉस अनिक बाद आटोमेटिक देखने को मलेगी और जिसका लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन में दिया वाई गिर गाय का परजनन केंदर, उससे पहले मैं बता देता हूँ, कल जो क्लास होगी, उसमें मैं आपको बकरी से समन्दित मैथपुन MCQ कुशन करवाँगा क्योंकि भैंस से हो गया है, भैंस की नसलों से हो गया है, गाएंस से हो गया है, गाएं की नसलों से अभी हो गया कल बकरी की बात, फिर भेड की, फिर उट की, फिर मुर्गी पालन, इसी तरह topic wise वीडियो लेके आऊँगा MCQ रूप में गिर गाएं का परजनन के अंदर का है, जैपूर, भरतपूर, बाढ़मिर, छालावाड, तो गिर गाएं का परजनन के अंदर कहां पर इस्तित है, छालावाड में, करेक्ट एंसर आपका हो जाएगा D नेक्ष्ट कुष्ट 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 नेक्ष C, आपका correct answer हो जाएगा. Next question. राजिस्तान, गोवन्स, नसल, शुधार और परजनन के अंदर कहा अस्तित है? B, कानिर, जैपूर, बाढ़मेर, हन्मानगर. तो राजिस्तान, गोवन्स, नसल, शुधार, परजनन के अंदर बसी जैपूर में इस्तित है? कानिर, बसी जैपूर में इस्तित है? B, आपका correct answer हो जाएगा. Next question. Next question है आपके सामने. राजि में गोव सेवा आयो की स्थापना कब की गई है? 12 माई उनिसो चनू, 21 फरोर उनिसो नठाणू, 23 मार्च उनिसो पिंचाणू, 21 जनोर उनिसो नठाणू. तो राजि में गोव सेवा आयो की स्थापना कब की गई है? गोव सेवा आयो की स्थापना आपके 23 मार्च उनिसो पिंचाणू को की गई है? C, आपका correct answer हो जाएगा. Next question. और आज का last question. कौन से नसल की गाएं का रंग इंट जैसा होता है? गिर, मालवी, काकरेज, राठी. तो इंट जैसा रंग है, वो आपके राठी नसल की जो गाएं होती है, उसका होता है D आपका right answer हो जाएगा. तो ये थी आपके पसु परिचर भरती परिक्षा के लिए part B की पसु पालन से समधित class चौती थी आज आपकी. अगर अभी तक आपने पहली, दूसरी और तीसरी class नहीं देखिये तो link नीचे description में दिया है. डेली ये class इसी तरह topic wise MCQ के रूप में देखने को मुलेगी पॉने 5 बजे इसी YouTube चैनल पर इसलिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें. जितना ज़्यादा आप हमें support करोगे, हम उतना ही बड़िया content आपके लिए लेके आएंगे, इसके लावा कोई भी doubt है तो नीचे comment box में जरूर पूछे, और इसकी पीडियो पापको one के view cross होने के बाद हमारे telegram group पे देखने को भी लेगी, जिसका link नीचे description में दिया हुआ इसके लावा कोई भी doubt है तो comment box में पूछे और वीडियो कैसे लगा है इसका भी जवाब आप नीचे comment box में हमें जरूर बता है